Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं Red Sauce Pasta बनाने वाली हूँ। सिर्फ 10 मिनट में पास्ता बनाकर तैयार करने के लिए आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसके लिए मैंने यहाँ एक भगोने में एक लीटर पानी ले लिया है। इसमें हाफ़ टेबल स्पून मैंने सॉल्ट डाल दिया है। अब पानी को बॉईल होने देंगे। पानी बॉईल हो चुका है। पानी के बॉईल होने के बाद में मैंने इसमें 300 ग्राम पास्ता यूज़ किया। आप कोई भी शेप के पास्ता यूज़ कर सकते हैं, टेस्ट सबका सेम ही होता है। इसको सात मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे बॉईल होने देंगे। सात मिनट में पास्ता एकदम अच्छे से कुक हो जाएंगे। इसमें वन टेबलस्पून मैंने ऑयल डाल दिया है। ऑयल डालने से पास्ता आपस में चिपकते नहीं हैं और एकदम खिले खिले बनते हैं। ऑयल डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लें और अब इसको पकने के लिए रख दें। सात मिनट होने के बाद पास्ता अच्छे से बॉईल हो चुके हैं और मैं आपको एक पास्ता का पीस तोड़ के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, आप इस तरीके से किसी भी नाइफ़ की हेल्प से इस तरीके से तोड़ के देख लें, ये इजीली टूट रहा है। फिर मैंने यहाँ एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई में चार से पाँच चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। इसके बाद चार से पाँच चॉप्ड गार्लिक क्लोव्स, एक Green Chili चॉप की हुई, एक Onion चॉप किया हुआ। सबसे पहले गार्लिक को इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा मिक्स करके इसमें चिली जो चॉप करके रखी है उसको भी डाल देंगे। अब इनको ट्वेंटी सेकेंड के लिए पका लेंगे। फ्लेम को लो रखेंगे और इनको लगातार चलाते रहेंगे। ज़्यादा हम इन्हें नहीं पकाएंगे, नहीं तो गार्लिक क्लोव्स जो हमने कट करके इसमें डाली है वो एकदम जल जाएगी। इनके पकने के बाद इसमें हम प्याज चॉप किया हुआ डाल देंगे और इसको थर्टी सेकेंड्स के लिए कुक करेंगे। प्याज थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक हम इसको कुक कर लेंगे। प्याज के पक जाने के बाद मैंने यहाँ दो Tomato को कद्दूकस कर लिया है और इसमें अब इस प्यूरी को डाल देंगे। आप चाहे तो Tomato को फाइनली चॉप करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मुझे ये इजी लगा तो मैं इस तरीके से डाल रही हूँ। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको थोड़ा सा हम पकाएंगे बीस से तीस सेकंड के लिए। इसको पकाने के बाद इसमें half tablespoon salt, salt हमने पहले भी यूज़ किया है तो सॉल्ट थोड़ा ध्यान से यूज़ करें। थ्री फोर टेबल स्पून इसमें कश्मीरी लाल मिर्च मैंने डाली है। आप नॉर्मल चिली पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। इसको अच्छे से चलाने के बाद थर्टी सेकेंड पका लिया है। फिर इसमें टू टेबल स्पून Malai डाली है। ये दूध की Malai है, मैंने कलेक्ट करके रख रखी थी तो मैंने उसी में से डाल दिया है। फ्लेम को लो रखेंगे और इसको लगातार चलाएंगे, नहीं तो फट जाएगा ये। थ्री टेबल स्पून इसमें Milk डालेंगे और इसको लगातार चलाएंगे। क्रीम और Milk यूज़ करने से इसमें एकदम क्रीमी कंसिस्टेंसी आ जाती है और हमें चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
इसको 30 सेकेंड के लिए हम कुक करेंगे। फिर मैं इसमें 2 पिंच ब्लैक पेपर पाउडर डाल रही हूँ, हाफ टेबल स्पून चाट मसाला, इसको एकदम चटपटा फ्लेवर देने के लिए, 2 टेबलस्पून Tomato Katchup, जो चिली पाउडर हमने डाला है उसको थोड़ा बैलेंस करने के लिए। फिर इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें जो बॉइल्ड पास्ता है वो डाल देंगे। पास्ता डाल के इसको अच्छे से मिक्स करके पूरे पास्ता पे इस सॉस को कोट होने देंगे। और फिर मैंने यहाँ 1 टेबलस्पून ओरिगेनो डाल दिया, आपके पास हो तो आप डाल सकते हो, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। फिर मैंने यहाँ एक चीज़ क्यूब ले लिया और इसको मैं इस पर कस रही हूँ। आपके पास हो तो आप ज़रूर डालें, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है। फिर इसको कवर करके थोड़ा सा पकने देंगे स्टीम से, और ये जब पक जाएगा तो कुछ ऐसा दिखाई देगा, एकदम बढ़िया मज़ेदार सा चीज़ी पास्ता बनकर तैयार है। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी अमेजिंग सी रेसिपीज़ के लिए, और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.